नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
डुमरी विधानसभा उपचुनाव 8 सितंबर को 8 बजे से होगी काउंटिंग। डुमरी विधानसभा उपचुनाव में किसकी जीत होगी, इस पर सबकी नजरें टिकी हुई है। 5 सितंबर को इस सीट पर हुए मतदान के बाद शुक्रवार 8 सितंबर को मतों की गिनती होगी। गिरिडीह के बाजार समिति में होने वाली मतगणना को लेकर सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है। मतगणना सुबह 8 बजे से होगी, जिसके लिए मतगणना स्थल पर व्यापक प्रबंध किए गए हैं। बता दें, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि पोस्टल बैलेट के काउंटिंग के बाद ईवीएम को वज्रगृह से लाकर काउंटिंग हॉल में रखा जाएगा। रुझान मतगणना शुरू होने के एक घंटे के अंदर आ जाएगा। मतगणना को लेकर चुनाव आयोग ने तैयारियां पूरी करते हुए आवश्यक निर्देश जारी किया है, जिसके तहत मतगणना 24 राउंड में पूरा किया जाएगा। प्रत्येक राउंड में 16 बूथों की काउंटिंग होगी। मतगणना हॉल में 16 टेबल बनाए गए हैं। इस तरह से शाम चार बजे तक मतगणना कार्य पूरा होने की संभावना जताई जा रही है। बता दें, मतगणना स्थल पर अनावश्यक भीड़ को रोकने के लिए जिला प्रशासन ने धारा 144 लगा रखा है। बत्तीस सेकेंड में 15 फीट ऊंची दही हांडी फोड़ मांडर की महिला गोविंदा टीम फर्स्ट। झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने रांची के अल्बर्ट एक्का पर आयोजित दही हांडी फोड़ प्रतियोगिता का उद्घाटन किया। श्री कृष्ण जन्माष्टमी समिति रांची की ओर से दही हांडी फोड़ प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। गणेश वंदना के साथ कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने मंच पर सुशोभित हांडी को नारियल से फोड़कर इस कार्यक्रम का विधिवत उद्घाटन किया है। राज्यपाल ने कहा है कि कोई भी सनातन धर्म का नाश नहीं कर सकता, सनातन धर्म को कोई मिटा नहीं सकता। हमें प्रण लेना है कि भारत को शीर्ष स्थान पर पहुंचाकर दम लेंगे। भगवान श्री कृष्ण की कृपा आप सभी पर बनी रहे। इस उपलक्ष्य में विशिष्ट अतिथि के रूप में सुदेश महतो, संजय सेठ, आदित्य साहू, करमवीर सिंह, सीपी सिंह, समीर लाल, राम कुमार पाहन, आशा लकड़ा, संजीव विजयवर्गीय, अजय मारू समेत समिति के कई गणमान्य लोग उपस्थित थे। बता दें, इस मौके पर मुख्य अतिथि राज्यपाल का स्वागत किया गया। दूसरों के सिम से रंगदारी मांगने वाले टीपीसी के तीन उग्रवादी गिरफ्तार। राजधानी के चान्हो थाना पुलिस ने टीपीसी के तीन साथी उग्रवादी को गिरफ्तार किया है, जो दूसरे के नाम से सिम कार्ड हासिल करने के बाद रंगदारी की मांग कर रहे थे। इन अपराधियों ने पुल निर्माण में लगे कंपनी से भी टीपीसी के एरिया कमांडर के नाम पर पाँच लाख रुपए की मांग की थी। बता दें, राजधानी के ग्रामीण इलाकों में इन दिनों वैसे गैंग सक्रिय हैं जो दूसरों के नाम से सिम कार्ड हासिल करते हैं और फिर उसी सिम से रंगदारी की डिमांड की जाती है। रांची पुलिस ने चान्हो से टीपीसी के तीन उग्रवादी को गिरफ्तार किया है। यह उग्रवादी पुल निर्माण कर रहे कंपनी से पाँच लाख रुपए की रंगदारी व्हाट्सएप कॉल के माध्यम से कर रहे थे।
भारत जोड़ो यात्रा की पहली वर्षगांठ, कांग्रेस नेताओं की Jharkhand में पदयात्रा। 7 सितंबर 2022 को राहुल गांधी ने कन्याकुमारी से कश्मीर तक की भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी। आज भारत जोड़ो यात्रा के एक साल पूरा होने पर Jharkhand में राज्यव्यापी पदयात्रा निकाली गई। Ranchi में महानगर कांग्रेस और ग्रामीण कांग्रेस की ओर से पदयात्रा आयोजित की गई, जिसमें प्रदेश कांग्रेस प्रभारी और राष्ट्रीय महासचिव अविनाश पांडे, प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, महिला कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष गुंजन सिंह, मंत्री बादल पत्रलेख, विधायक शिल्पी नेहा तिर्की के साथ साथ कई बोर्ड निगम के अध्यक्ष और सदस्यों ने शिरकत की है। इस मौके पर पार्टी पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने राहुल गांधी के सपनों का भारत बनाने का संकल्प लिया है। बता दें, Ranchi में जिला स्कूल के पास शहीद स्मारक से पदयात्रा निकाली, जो कोकर स्थित धरती आबा बिरसा मुंडा समाधि स्थल तक गई। टेट पास पारा शिक्षकों का सत्रहवें दिन भी आंदोलन जारी। वेतनमान की मांग को लेकर राजभवन के समक्ष अनिश्चितकालीन धरना पर बैठे टेट पास पारा शिक्षकों का आंदोलन सत्रहवें दिन भी जारी रहा। सरकार की वादा खिलाफी से नाराज होकर धरना दे रहे पारा शिक्षकों से मिलने बीजेपी विधायक सीपी सिंह और आजसू विधायक लंबोदर महतो पहुंचे। एनडीए के दोनों नेताओं ने पारा शिक्षकों को इस दौरान आश्वासनों की झड़ी भी लगाई और टेट पास पारा शिक्षकों के आंदोलन को जायज बचाते हुए समर्थन भी देने की बात कही। बीजेपी विधायक सीपी सिंह ने कहा कि टेट पास पारा शिक्षकों को वेतनमान देने के मुद्दे पर पिछली सरकार में काफ़ी बात आगे बढ़ चुकी थी, मगर तब तक चुनाव आने की वजह से नहीं हो पाया और सरकार बदल गई। जिन्होंने इन्हें आश्वासन देकर सत्ता पर बैठने का काम किया, आज वही इन्हें भुला दिए हैं। Jharkhand की ग्रामीण सड़कें होंगी चकाचक। राज्य में लंबे समय से जर्जर पड़े ग्रामीण सड़कों को दुरुस्त करने की तैयारी में राज्य सरकार जुट गई है। ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा की गई तैयारी के अनुसार राज्य सरकार अपने दम पर राज्य के विभिन्न इलाकों में खराब सड़कों की मरम्मत करने का निर्णय लिया है। बता दें, ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा की गई तैयारी के अनुसार इस वित्तीय वर्ष के अंत तक करीब ग्यारह हजार किलोमीटर सड़क को दुरुस्त कर लिया जाएगा। इस साल के बजट में भी लगभग तीन हजार किलोमीटर वैसी ग्रामीण सड़कों की सतह नवीकरण सह विशेष मरम्मती करने का प्रस्ताव दिया गया था। जिन सड़कों को दुरुस्त करने की कार्य योजना बनाई गई है, इनमें प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना से लेकर आरईओ की सड़कें शामिल हैं। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि राज्य में जो भी सड़कें जर्जर हैं उन्हें दुरुस्त किया जाएगा। पहले चरण में दस वर्ष से ऊपर की बनी सड़कों को चिन्हित किया गया है।
तमिलनाडु में Jharkhand के असिस्टेंट प्रोफेसर की मौत। असिस्टेंट प्रोफेसर समीर कुमार की मौत से परिजनों में उबाल है। इसको लेकर गुरुवार को उन्होंने राजभवन के सामने शव के साथ प्रदर्शन किया। परिजन इसे हत्या बता रहे हैं और राज्यपाल से मिलने की मांग कर रहे हैं। साथ ही सीबीआई जांच की भी मांग की है। बता दें, बोकारो के कसमार के रहने वाले समीर तमिलनाडु के कोयम्बटूर स्थित Karuna institute of technology sciences में असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में पदस्थापित थे। समीर के पिता विवेक आनंद ने बताया है कि पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस के मौके पर सुबह समीर का शव हॉस्टल के कमरे से संदिग्ध अवस्था में पाया गया था। परिजनों के अनुसार समीर मंगलवार का व्रत करता था और टीका लगा था, लेकिन कॉलेज की तरफ से उसे इसके लिए मना किया गया था। वहीं परिजनों ने वहां पढ़ने वाले कई छात्रों पर कॉलेज के अंदर ड्रग्स और नशे का सेवन करने का आरोप भी लगाया है। जी ट्वेंटी की बैठक में राष्ट्रपति के डिनर निमंत्रण पर बोले Cm Hemant. जी ट्वेंटी की बैठक के अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की ओर से 9 सितंबर को आयोजित डिनर में शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को भी आमंत्रण मिला है। इसमें शामिल होने के सवाल पर मुख्यमंत्री ने कहा, जी ट्वेंटी के संदर्भ में राष्ट्रपति ने सभी मुख्यमंत्रियों को आमंत्रित किया है, मुझे भी आमंत्रण मिला है। सभी शेड्यूलों को देखने के बाद निर्णय लूंगा। मुझे लगता है कि उक्त बैठक अन्य बैठकों से बिल्कुल अलग है, तो इसे लेकर जरूर पॉजिटिव सोच के साथ निर्णय लूंगा। कैबिनेट की बैठक में शामिल होने के बाद प्रोजेक्ट भवन से निकल रहे मुख्यमंत्री श्री सोरेन ने पत्रकारों से बातचीत में उक्त बातें कही है। dumka में सड़क हादसे में पाँच लोगों की मौत। dumka जिले में गुरुवार को अलग अलग सड़क हादसे में पाँच युवकों की मौत हो गई। मरने वालों में बाइक सवार दो युवक पाकुड़ जिले के सलगाड़ी के रहने वाले थे। जानकारी के अनुसार जामा थाना क्षेत्र की ढोंडली पंचायत के बलमडीह गांव के पास गुरुवार को खाली ट्रैक्टर तेज गति के कारण असंतुलित होकर पलट गया। इस घटना में ट्रैक्टर से दबकर चालक व उस पर सवार दो मजदूर की मौके पर ही मौत हो गई। बताया जा रहा है कि ट्रैक्टर एक गड्ढे की वजह से असंतुलित हुआ और पलटकर गड्ढे में जा गिरा। डुमरी उपचुनाव की काउंटिंग से पहले भगवान श्री कृष्ण की शरण पहुंची बेबी देवी। गिरिडीह डुमरी उपचुनाव को लेकर मतगणना 8 सितंबर को गिरिडीह बाजार समिति में होगी। मतगणना से एक दिन पहले झामुमो प्रत्याशी सह मंत्री बेबी देवी ने भगवान श्री कृष्ण की पूजा अर्चना की। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर उन्होंने नवाडीह में पूजा अर्चना की है। इसके साथ ही वह भजन में भाग ली। यहाँ वह करताल बजाती नजर आई। डुमरी विधानसभा उपचुनाव खत्म होने के साथ ही सभी ईवीएम को पचम्बा स्थित कृषि उत्पाद बाजार समिति के परिसर में बनाए गए वज्र गृह में त्रिस्तरीय सुरक्षा में रखा गया है। 8 सितंबर की सुबह 8 बजे से कड़ी सुरक्षा में वोटों की गिनती की जाएगी।
गुमला में कस्तूरबा विद्यालय की बीमार छात्रा को नहीं मिली छुट्टी, अस्पताल ले जाने के क्रम में मौत। गुमला जिला अंतर्गत कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय जारी की नौवीं कक्षा की छात्रा करिश्मा कुमारी की गुरुवार को अस्पताल ले जाने के क्रम में मौत हो गई। वह आठ दिनों से बीमार थी। छात्रा की मौत की खबर मिलते ही परिजन समेत अन्य लोगों ने जारी चैनपुर मार्ग को घंटों जाम रखा। कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय स्कूल जारी की छात्रा करिश्मा कुमारी बीमार के कारण वार्डन से छुट्टी मांगी थी, लेकिन वार्डन ने छुट्टी नहीं दिया। यहाँ तक कि बीमार छात्रा की स्थिति की जानकारी परिजनों को भी नहीं दी गई। आपत्तिजनक स्थिति में पकड़ाए प्रेमी युगल नौ को जेल। साहेबगंज जिले के बरहेट थाना क्षेत्र में आपत्तिजनक स्थिति में पकड़े गए पहाड़िया युवक युवती पर पंचायत ने पचास हजार रुपये का जुर्माना लगाया। नहीं देने पर दोनों प्रेमी युगल को बाल मुड़वाकर व चप्पल जूते की माला पहनाकर पूरे गांव में घुमाने का मामला प्रकाश में आया है। पुलिस ने सूचना मिलने के बाद उन्हें अपने कब्जे में लिया और थाने ले आई। इसके बाद अधिकारी गांव पहुंचे और पूरे मामले की जानकारी ली। इसके बाद पुलिस ने नौ आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। बता दें, बरहेट थाना प्रभारी गौरव कुमार ने बताया है कि इस मामले में युवती के आवेदन पर दो प्राथमिकी दर्ज की गई है। बलिदानियों को श्रद्धांजलि देने Cm Hemant आज आएंगे गुआ। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन शुक्रवार को पश्चिमी सिंहभूम जिले के गुआ आ रहे हैं। यहां वो गुआ गोलीकांड के बलिदानियों के स्मृति में आयोजित श्रद्धांजलि सभा में शिरकत करेंगे। इसके बाद परियोजनाओं का शिलान्यास, उद्घाटन एवं परिसंपत्ति वितरण कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। बता दें, उपायुक्त अनयन मित्तल ने बताया है कि इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री के कर कमलों द्वारा तीन अरब सड़सठ करोड़ निन्यानवे लाख पंद्रह हजार रुपए की पंचानवे योजनाओं का शिलान्यास, अड़तीस करोड़ बारह लाख तैंतालीस हजार तीन सौ रुपये की इकतीस योजनाओं का उद्घाटन तथा दो अरब बयासी करोड़ सत्ताईस लाख पैंतीस हजार रुपये का परिसंपत्तियों का वितरण किया जाएगा। यह कार्यक्रम नोवामुंडी प्रखंड के गुआ स्थित गुआ फुटबॉल मैदान में दोपहर एक बजे से रखा गया है। बाबूलाल मरांडी के पुराने बयान बन रहे उन पर निशाना साधने का हथियार। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी लगभग चौदह साल तक भाजपा से अलग रहे। 2006 में गतिरोध के कारण उन्होंने अपनी पार्टी Jharkhand विकास मोर्चा का गठन किया था। इस दौरान उनकी मुख्य प्रतिद्वंदी भाजपा से ही रही, लिहाजा वे अक्सर भाजपा को कटघरे में खड़ा करते नजर आते थे। राजनीतिक परिस्थितियां बदली तो उन्होंने अपने दल Jharkhand विकास मोर्चा का विलय भाजपा में कर दिया। वे तीन साल से अधिक समय से भाजपा में हैं। हाल ही में उन्हें Jharkhand प्रदेश भाजपा की कमान सौंपी गई है। बता दें, सत्रह अगस्त से वे संकल्प यात्रा के जरिए विभिन्न विधानसभा क्षेत्रों का दौरा कर जनसभाएं कर रहे हैं। वे सभी इक्यासी विधानसभा क्षेत्रों में जाएंगे। इस दौरान वे लगातार राज्य सरकार पर निशाना साध रहे हैं, लेकिन उनके पुराने बयानों को ही आधार बनाकर प्रतिद्वंदी Jharkhand मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस कटघरे में खड़े कर देती है।
भाजपा ने देश में अघोषित आपातकाल की स्थिति बना दी। अविनाश पांडे। राहुल गांधी द्वारा शुरू की गई भारत जोड़ो यात्रा को आज एक वर्ष पूरा हो गया है। इसी मौके पर राजधानी Ranchi में प्रदेश कांग्रेस द्वारा कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम के दौरान प्रदेश कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे ने भाजपा पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार ने देश में अघोषित आपातकाल की स्थिति बना दी है। वहीं कांग्रेस ने लोगों के बीच सद्भावना, प्रेम और भाईचारा का संदेश को पहुंचाने का काम कर रही है। हम लोग राहुल गांधी का संदेश आम लोगों के बीच पहुंचा रहे हैं, इसी को लेकर कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं। Jharkhand में मौसम विभाग का अलर्ट जारी। Jharkhand के दक्षिणी और निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं-कहीं भारी वर्षा की संभावना है। कई इलाकों में मानसून का जबरदस्त प्रभाव देखने को मिलेगा। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में Ranchi, गुमला, खूंटी, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां में भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा बोकारो, हजारीबाग और रामगढ़ में भी आज एक या दो जगहों पर बारिश होने की संभावना जताई गई। बाकी इलाकों में मौसम पूरी तरह से साफ रहेगा। कुछ जगहों पर भीषण गर्मी का भी सामना करना पड़ सकता है। वहीं पलामू, गढ़वा और लातेहार में हल्की वर्षा होने के बावजूद तापमान में कमी नहीं आई है। 9 व 10 सितंबर को मेरा माटी मेरा देश कार्यक्रम। प्रदेश भाजपा 9 और 10 सितंबर को मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम के तहत गांव और शहर में घर घर से मिट्टी संग्रह अभियान चलाएगी। जिस घर में मिट्टी उपलब्ध नहीं हो वहां से एक मुट्ठी चावल लिए जाएंगे। यह जानकारी प्रदेश महामंत्री सह मुख्यालय प्रभारी डॉक्टर प्रदीप वर्मा ने दी है। प्रदीप वर्मा ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में यह अभियान चलाया जा रहा। गांव स्तर पर 1 से 17 सितंबर तक मिट्टी संग्रह के कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। Cm Hemant ने सुप्रीम कोर्ट से किया अनुरोध, पीड़क कार्रवाई का न दे आदेश। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट से अनुरोध किया है कि वह ईडी को उनके खिलाफ किसी तरह की पीड़क कार्रवाई नहीं करने का आदेश दे। सीएम की ओर से ईडी के समन को चुनौती देने वाली याचिका में कहा गया है कि ईडी को पूछताछ के दौरान ही किसी को गिरफ्तार करने का अधिकार है, इसलिए पूछताछ के लिए जारी किए गए समन के मद्देनजर हमेशा गिरफ्तारी का डर बना रहता है। रिट पिटीशन में ईडी की गतिविधि को राजनीतिक कारणों से चुनी हुई सरकार को अस्थिर करने वाली कार्रवाई बताया गया है। याचिकादाता का यह अधिकार है कि उसे बताया जाए कि उसे किस कथित अपराध के सिलसिले में साक्ष्य देने की जरूरत है।
सनातन धर्म को कोई मिटा नहीं सकता, राज्यपाल। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि सनातन धर्म का कोई नाश नहीं कर सकता, इस धर्म को कोई मिटा नहीं सकता। हम सब भारत को शीर्ष स्थान पर पहुंचाकर ही दम लेंगे। वह गुरुवार को श्री कृष्ण जन्माष्टमी समिति की ओर से अल्बर्ट एक्का चौक पर आयोजित दही हांडी फोड़ प्रतियोगिता का उद्घाटन कर रहे थे। बता दें कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पुत्र व वहां के मंत्री उदयनिधि स्टालिन ने पिछले दो सितंबर को कहा था कि सनातन धर्म डेंगू मलेरिया की तरह है, इसे खत्म कर दिया जाना चाहिए। राज्य में अंठावन प्रतिशत गरीबों को नहीं मिलता आयुष्मान का लाभ। Jharkhand में अंठावन फीसदी योग्य लाभुकों को आयुष्मान कार्ड नहीं मिल पाया है। इनमें अधिकतर योग्य युवा लाभुक हैं जो आयुष्मान योजना के लाभ से वंचित हैं। बता दें 18 वर्ष तक की आयु वर्ग के 80 प्रतिशत योग्य लाभुकों के पास आयुष्मान कार्ड नहीं है। वहीं उन्नीस से 45 आयु वर्ग के बावन प्रतिशत योग्य लाभुकों के पास आयुष्मान कार्ड है। धन्यवाद।